अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल तालीम और तरबियत की दुनिया और मैं हूं आपका टीचर मोहम्मद यासिर इकबाल। स्टूडेंट, आज जो हमारे पास क्वेश्चन है seven point four exercise का क्वेश्चन नंबर टेन और इसके साथ जो क्वेश्चन और होंगे वो हम करेंगे। अब क्वेश्चन नंबर जो टेन है वो क्या है, कोटेंजेंट यानी cot theta plus cosecant theta into tan theta minus sine theta जो कि इक्वल है secant theta minus cos theta की। ये सात जो इंपॉर्टेंट Trigonometric relation है ये मैंने लिख दी हैं। ये लिखने का मकसद ये इनको लिखने का मकसद ये है कि जब हम इनको मैं यहाँ यूज़ करूँगा तो आप यहाँ सामने लिखे होंगे, इनको जब मैं यूज़ कर रहा हूँ साथ साथ आपको बता रहा हूँ कि ये किस तरह यूज़ हो रहे हैं इनके अंदर। तो इसका ये है कि इस एक्सरसाइज को अब ये जो रिलेशन है अगर ये आप याद कर लेते हैं तो आपको ये क्वेश्चन में किसी किस्म की दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ेगा, बहुत आसानी से इन क्वेश्चन को आप कर सकते हैं। आपको परेशानी तब होती है एग्जाम के अंदर क्वेश्चन को सॉल्व करने में जब आपके पास ये जो Trigonometric relation है ये आपको याद नहीं होते। तो चलें हम क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। ये मेरे पास लेफ्ट हैंड साइड है, अब इस लेफ्ट हैंड साइड को मैं लूँगा। लेफ्ट हैंड साइड में मेरे पास क्या है, कॉट थीटा है, कोसिकेंट थीटा है। अब अगर जो लेफ्ट हैंड साइड है मेरे पास कॉट थीटा, अब देखो कॉट थीटा की जगह मैं क्या करने लगा हूँ। अगर आप यहाँ देखें कॉट थीटा किसकी इक्वल है, कॉस ओवर साइन। इन ये देखें cot theta cos over sine है तो जहां कॉट लिखा होगा वहां पर मैं ये वैल्यू पुट कर दूंगा। अब देखो कॉट की जगह मैंने क्या पुट कर दिया, cos theta over sine theta plus cosecant theta. अब देखो कोसिकेंट थीटा का ये रिलेशन लिखा हुआ है, कोसिकेंट जो है वन ओवर साइन की इक्वल है तो इसकी जगह मैंने पुट कर दिया वन ओवर साइन थीटा। इधर इधर है जी मेरे पास टेन थीटा। अब ये जो टेन है यानी टेंजेंट वो मेरे पास क्या है, साइन ओवर कास। तो ये जो टेंजेंट है इसका फार्मूला है साइन ओवर कास, तो ये साइन ओवर कास की इक्वल है तो इसकी जगह मैंने लिख दिया साइन ओवर कास लिख लिया, माइनस साइन को मैं इसी तरह लिखा रहने दूंगा। आगे चलें, अब इन दोनों के नीचे मेरे पास जो है साइन थीटा जो एल सी एम है वो मैंने इनका ले लिया साइन थीटा। अब आपने यहाँ पे एक चीज़ याद रखनी है कि जब भी डिनोमिनेटर यानी फ्रैक्शन में नंबर हो, डिनोमिनेटर सेम हो यानी नीचे वाला नंबर सेम हो तो ऊपर वाला नंबर एज it is आ जाता है, यानी कॉस थीटा प्लस वन इसी तरह आ जाएगा। क्यों कि नीचे डिनोमिनेटर दोनों में क्या है, सेम है। इस तरफ चले अगेन यहाँ पे भी हम एल सी एम ले लेंगे, कॉस थीटा है। अब अगर आप यहाँ देखें कॉस थीटा है, इसका जो डिनोमिनेटर है वही हमारे पास क्या है, एल सी एम है, तो इसलिए साइन तो मेरे पास इसी तरह आ जाएगा। लेकिन जो यहाँ नंबर है इसके नीचे तो डिनोमिनेटर है ही नहीं, जिसके नीचे डिनोमिनेटर नहीं होता उस एल सी एम उससे मल्टीप्लाई होता है, यानी साइन थीटा मल्टीप्लाई होगा किससे, कॉस थीटा, यानी साइन पहले से था, कॉस जाके ये मल्टीप्लाई हो गया। अब मेरे पास आ गया जी cos theta plus one over sine theta. अब ये देखिए मेरे पास साइन इधर भी है, साइन इधर भी है, साइन को मैं बाहर निकाल लूंगा, कॉमन ले लूंगा। जब मैंने साइन को बाहर कॉमन ले लिया, बाहर निकाल लिया, तो यहाँ साइन एक ही था तो मेरे पास वन आ जाएगा, माइनस ये साइन तो बाहर आ गया, यहाँ वन जब आएगा तो वन जब कास से मल्टीप्लाई होगा तो कास थीटा हो गया, और नीचे मेरे पास जो है कास थीटा इसी तरह मैं लिख दूंगा। आगे जी ये वाला साइन जो है इस वाले साइन से मैं कैंसिल कर दूंगा, इसको मैं क्या लिखूंगा, one plus cos theta, cos theta plus one था तो वन प्लस कास लिख लिया, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपने पहला नंबर जो है दूसरा बना लिया, दूसरा पहला बना दिया, क्योंकि दोनों प्लस जहाँ प्लस हो वहाँ माइनस वाले में आप इस तरह नहीं कर सकते। अब ये देखो जी ये मेरे पास क्या हो गया, वन माइनस कास थीटा हो गया, नीचे मेरे पास देखो जस्ट एक कास था तो कास थीटा बच गया। अब देखो A plus B A minus B का फार्मूला बन रहा है, यानी एक फार्मूला हम पढ़ते होते हैं A plus B into A minus B equal होता है A square minus B square के। या आप दूसरी तरह आप इसको यूँ भी याद रख सकते हैं कि अगर पहला नंबर जो इस ब्रैकेट के अंदर है वही पहला नंबर इधर है, इधर जो दूसरा नंबर है वही दूसरा नंबर इधर है, यानी पहला नंबर पहले से मैच कर रहा है, दूसरा नंबर दूसरे से मैच कर रहा है। एक तरफ प्लस का साइन है, दूसरी तरफ माइनस का साइन है, तो जो माइनस वाला है उसके ऊपर आप स्क्वायर ले लें, यानी वन का स्क्वायर आ जाएगा माइनस कास कास थीटा। अब देखो कि हमारे पास क्या फार्मूला था, A plus B A minus B. A A जो हमारे पास वन है तो वन का स्क्वायर, बी हमारे पास कास है तो कास का स्क्वायर, माइनस दरमियान में डाल दिया। अब मेरे पास यहाँ पे बच गया जी वन का जब स्क्वायर लूंगा तो वन हो जाएगा, माइनस कास का फार्मूला क्या हो जाएगा, कास स्क्वायर थीटा, और नीचे मेरे पास क्या आ गया जी कास थीटा। अब इसको दो स्टेप रहेगा, मैं यहीं पे हल कर लेता हूँ। अब देखो ये जो काज है ये एल सी एम है ना, डिनोमिनेटर इसके नीचे भी है और इस नंबर के नीचे। अब इस वाले के नीचे भी मैं और इस वाले के नीचे भी मैं अलग अलग लिख लूंगा। अब देखो वन के नीचे मैंने काज अलग लिख लिया, माइनस काज स्क्वायर है तो काज स्क्वायर की जगह मैंने अलग लिख लिया। इसके स्क्वायर से ये कटता है, मैं इस तरह आपको एक दोबारा लिख लेता हूँ थोड़ा। काज है ना तो काज स्क्वायर का मतलब है काज दो दफ़ा है, तो देखो मैंने काज को दो बार लिख लिया और नीचे क्या आ गया काज थीटा। ये वाला काज इस काज से क्या हो गया, कट गया। वन ओवर काज जो है यहाँ वन ओवर काज जो होता है वो इक्वल होता है सीकेंट के। ये देखो सीकेंट थीटा जो है वो किसके इक्वल है, वन ओवर काज के। वन ओवर काज जो है वो सीकेंट के, तो वन ओवर काज जो है उसकी जगह देखो मैं क्या लिखने लगा हूँ, सीकेंट थीटा।
secant theta minus, ये तो कास कास से कट गया, जस्ट मेरे पास क्या बचा कास थीटा, और यही चीज़ मुझे क्या चाहिए राइट हैंड साइड पे। तो ये देखो मेरे पास left hand side is right hand side के इक्वल मैंने प्रूव कर दी, hence left hand side is equal to right hand side. I hope कि ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको इस क्वेश्चन में किसी किस्म का कोई मसला है आ, कहीं से किसी भी स्टेप के अंदर, तो कमेंट में आप जो है अपना क्वेश्चन मुझसे पूछ सकते हैं, वो इंशाल्लाह आपको उसका आंसर मिल जाएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और चैनल अभी तक अगर आपने मेरा सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो को पॉज करके आप ऐसा करें कि ये वाला क्वेश्चन उतार लें या स्क्रीनशॉट ले लें, क्योंकि हम इसके बाद हम अगला क्वेश्चन नंबर अलेवन करने लगे हैं। अब मेरे पास आ गया जी क्वेश्चन नंबर इलेवन। इलेवन है जी मेरे पास sine cos tangent one, sine theta cos theta tangent square theta minus one, जो कि इक्वल है cos square theta sine theta का, cos square theta sine theta minus cos theta. ठीक है जी, अब हम लेंगे लेफ्ट हैंड साइड। अब लेफ्ट हैंड साइड को मैं थोड़ा सा लिख चेंज करके लिख लेता हूँ, sine theta plus cos theta है ना, divided by tan square theta minus one लिख लेता हूँ। अब ये डिवीजन में इसने ऊपर नीचे फ्रैक्शन इस तरह लिखा हुआ था, मैंने इसको इस तरह लिख लिया, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यानी कि अगर यूँ लिखा हो two two divide by five लिखा हो तो आप इसे लिख सकते हैं ना, यूँ भी लिख सकते हैं, इसका कोई यानी कि यही मतलब होता है। अब इसको मैंने इस तरह लिख लिया, इस तरह इसलिए लिख लिया क्योंकि आगे जाके एक स्टेप में जब ये चेंज होते हैं ना वहाँ पर डायरेक्ट इस, इस तरह भी आप कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पर ज़रा समझने में अक्सर स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसलिए मैंने इसको एक आसान तरीके से लिख लिया। पहला तो इसी तरह हो जाएगा, इस ये जो है ना ये वैल्यू चेंज नहीं होगी, ये एंड तक इसी तरह चलेगी, ये जाकर नीचे इसने जाकर कट जाना। डिवाइड का साइन मैं इसी तरह रहने देता हूँ। Tan theta, tan theta sine over cos की इक्वल है, तो टेन की जगह मैंने देखो क्या लिख लेना है, sine theta over cos theta लिख लेना है, माइनस वन, इसी तरह आ जाएगा। अब यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि ये देखो ये तो टेन थीटा साइन थीटा और कास थीटा के इक्वल है, यहाँ तो हमारे पास टेन नहीं है, यहाँ तो हमारे पास टेन स्क्वायर थीटा है। तो टेन अगर टेन साइन ओवर कास की इक्वल है तो tan square sine square over cos square की इक्वल हो जाएगा, ये फर्क है। यानी अगर इधर इस टेंजेंट के ऊपर स्क्वायर है तो इसकी जो वैल्यू है उसके ऊपर भी स्क्वायर आ जाएगा। तो इस तरह यहाँ इसकी वैल्यू इसके ऊपर स्क्वायर था तो इसकी वैल्यू के ऊपर भी स्क्वायर लिख लिया। अब ये मेरे पास जो sine theta plus cos theta ये इसी तरह आ जाएगा, और ये डिवाइड का साइन इसी तरह आ जाएगा। यहाँ मैं ले लूँगा cos square theta, L C M ले लूँगा। अब डिनोमिनेटर और एल सी एम सेम है, नोमिनेटर इसी तरह आ जाएगा, यानी कि ये जो नीचे नंबर था वही मेरा एल सी एम था, तो इसलिए मेरा ऊपर वाला नंबर एज it is आ गया। माइनस, यहाँ तो डिनोमिनेटर है ही नहीं, कुछ नंबर है ही नहीं, जिसके नीचे डिनोमिनेटर ना हो, कुछ ना हो, एल सी एम उससे मल्टीप्लाई होता है। तो जब ये वाला मेरे पास एल सी एम है कॉस स्क्वायर थीटा, जब कॉस स्क्वायर थीटा वन से मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, कॉस वन है कॉस स्क्वायर थीटा। अब यहाँ पर जो काम मैंने वो शुरू में कहा था कि लास्ट स्टेप में एक मस होगा वो मैं इधर कर। अब देखो ये डिवाइड का साइन, अब जब डिवाइड है इसको मैंने चेंज कर दिया मल्टीप्लाई में। जब डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज किया तो मेरा जो डिनोमिनेटर था कॉस स्क्वायर ऊपर चला गया, और ये जो है मेरे पास sine sine square theta minus one था ना, तो इसे sine theta plus cos theta और sine theta minus cos theta equal लिख लिया। अब यहाँ पर एक फार्मूला यूज हुआ, sine square theta minus cos square theta, यानी a square minus b square formula होता है ना, ए स्क्वायर माइनस, ये फार्मूला हमारे पास होता है a square minus b square जो कि इक्वल होता है a plus b into a minus b या a minus b into a plus b। तो यहाँ पर ए स्क्वायर यानी साइन स्क्वायर है, बी स्क्वायर मतलब कॉस स्क्वायर है, तो a square minus b square एक दफ़ा माइनस प्लस के साथ, एक दफ़ा माइनस के साथ। Sine square theta minus cos square theta किसकी इक्वल होता है, sine theta plus cos theta, sine theta minus cos theta, यानी a plus b a minus b। ये इसलिए किया क्योंकि ये देखो प्लस वाला इस प्लस वाले से क्या हो गया, कैंसिल हो गया, ऊपर क्या बचा कॉस स्क्वायर थीटा, नीचे बचा जी sine theta minus cos theta, जो कि मेरे पास क्या है, राइट हैंड साइड है। ये राइट हैंड साइड इस तरह मैंने बना ली, तो इस तरह मेरे पास जो लेफ्ट हैंड साइड थी वो राइट हैंड साइड के इक्वल आके प्रूव हो गया। चलिए, I hope के क्वेश्चन समझ आ गया होगा, और इस क्वेश्चन को जो है वीडियो को पास करके ये क्वेश्चन आप उतार लें ताकि हम जो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है उसकी तरफ चलते हैं। Question number twelve, cos square theta sine square theta sine square theta cos square theta sine square theta. Question number twelve, cos square theta over क्या जी sine theta plus sine sine theta plus sine theta is equal to क्या जी कोसेकेंट थीटा। अब ये मेरे पास है जी cos square theta sine theta plus sine theta, left hand side लेने लगो। साइन जो लेफ्ट हैंड साइड है मेरे पास उसमें क्या है जी, साइन थीटा मैंने एल सी एम ले लिया। जो मेरे पास यहाँ पर साइन थीटा है वही मेरा एल सी एम है, एल सी एम डिनोमिनेटर सेम, ऊपर वाला कॉस स्क्वायर सेम।
आगे इसके नीचे तो डिनोमिनेटर है ही नहीं, ये वाला जो साइन है जब ये वाला साइन इस साइन से मल्टीप्लाई होगा तो साइन मल्टीप्लाई बाय साइन कितने, दो साइन यानी साइन स्क्वायर थीटा, साइन ये वाला और ये वाला साइन, ये वाला साइन जब इस साइन से मल्टीप्लाई हुआ तो ये दोनों साइन मिलके साइन स्क्वायर थीटा हो गए। अब cos square theta plus sine square theta या sine square theta plus cos square theta, देखो मेरे पास क्या है, जब साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर वन की इक्वल हो जाएगा, यानी ये दोनों, और इसमें देखो यहाँ पे मैंने कॉस पे मेरा पहले आया साइन बाद में, उधर मेरा साइन पहले आया कॉस बाद में, फार्मूले में पहले वाला था, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि साइन बाद में है या कॉस बाद में है, ये दोनों यानी जब दोनों आइडेंटिटी के ऊपर स्क्वायर हो तो वो किसकी इक्वल होता है, ये रिलेशन हमारे पास वन की इक्वल है ऊपर वाला, तो ऊपर मेरे पास क्या आ गया वन, नीचे मेरे पास क्या आ गया जी sine theta, one over sine theta जो होता है वो मेरे पास होता है जी कोसिकेंट थीटा, जो कि मेरे पास राइट हैंड साइड है। ठीक है, ये देखिए कोसिकेंट किसकी इक्वल होता है वन ओवर साइन, ठीक है, तो साइन देखो किसकी इक्वल है वन ओवर कोसिकेंट, एक दूसरे का, अगर साइन वन ओवर कोसिकेंट है तो कोसिकेंट वन ओवर साइन, यहाँ मेरे पास वन ओवर साइन है, ये देखो वन ओवर साइन किसकी इक्वल आ रहा है कोसिकेंट, तो ये देखो मैंने कोसिकेंट लिख दिया, वही मेरे पास क्या है राइट हैंड साइड है। ये तो छोटा सा क्वेश्चन था, आ, तो क्वेश्चन नंबर मेरे पास जी ट्वेल्व है, यस क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हो गया। तो चलें अब यहाँ तक ये क्वेश्चन को ख़त्म, इस लेक्चर को ख़त्म करते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है अगले लेक्चर में हम इस नेक्स्ट क्वेश्चन को करेंगे। I hope कोई क्वेश्चन समझ आ गया होगा, नहीं आया तो कमेंट में आप अपना आ, सवाल पूछ सकते हैं, उसका जो है आपको जवाब मिल जाएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिएगा, और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं एक नए लेक्चर के साथ, तब तक अल्लाह हाफिज़।